नमस्कार सर।
नमस्कार सर।
सर आपका क्या नाम है?
सर मेरा नाम Jawaharlal Chaurasiya है, मैं रुद्रपुर उधम सिंह नगर उत्तराखंड से आया हूँ।
सर आप Sant Rampal जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
भक्ति साधना हम जो है अपनी पारंपरिक जो है हमारे परिवार में भक्ति करी जाती थी, उसी को देखा देखी हम वही भक्ति साधना करते थे। हनुमान जी की पूजा, काली जो है उनकी पूजा, उसके बाद और भी जो है तैंतीस करोड़ देवताओं की जो पूजा हमारे हिंदू धर्म में तो कोई जो है किसी देवता को नहीं छोड़ते, सारे ही देवताओं की पूजा कर लेते हैं, तो सारे ही देवताओं की पूजा हम लोग करते थे।
सर अभी आपने बताया कि आप देवी देवताओं की पूजा करते थे, तो सर ये भक्ति करने से आपको क्या लाभ प्राप्त हुए?
लाभ तो इसमें कोई नहीं हुआ, इसलिए कि मेरी तबीयत जो है ख़राब हो गई थी। मैं गार्ड की नौकरी करता था और गार्ड की नौकरी जो है बैठे बैठे वाली थी, और उस बैठे बैठे नौकरी में हड्डी चटक जाना ये अलग बात है, बहुत बड़ी बात है। तो मैंने सारे अपने इस रुद्रपुर के डॉक्टर और हल्द्वानी में सुशीला तिवारी बहुत बड़ा मेडिकल कॉलेज है, वहाँ पर डॉक्टरों को दिखाया। तो उन लोगों ने बोला कि तुम्हारी हड्डी चटक गई है। हड्डी चटक गई भाई, कैसे हड्डी चटक गई है बैठे बैठे? तो उन लोगों ने सारी दवाइयाँ सारे डॉक्टरों से मैंने करवा ली, अपना जो है झाड़ फूंक जो करने वाले थे उनसे भी करवा लिया, लेकिन कोई लाभ नहीं हुआ मेरे को उससे।
फिर आप Sant Rampal जी महाराज जी के शरण में कैसे आए?
मैं Sant Rampal जी महाराज की शरण में आया, मेरे को पुस्तक मिली भक्ति सौदागर को संदेश। तो उस पुस्तक के माध्यम से जो है मेरी जब तबीयत ये सही नहीं हुई तो फिर उस पुस्तक को मैंने देखा कि इसमें इतने बड़े बड़े रोग अगर सही हो गए हैं, उनमें पीछे जो है भक्ति सौदागर को संदेश पुस्तक में पीछे कई भक्तों के अनुभव थे। उसमें देखा तो उनका बड़े बड़े रोग, कैंसर जैसे रोग सही हो गए, तो फिर मेरा ये कमर का दर्द क्यों नहीं हो सकता सही। तो उसके चलते मैं जो है फिर बरवाला गया। बरवाला जो है Sant Rampal जी महाराज से नामदान लिया और जो है ये रोग मेरा सही हो गया दो महीने के अंदर। उसके बाद मेरी पत्नी को जो है घुटने का दर्द और सिर का दर्द बराबर रहता था, रोज़ ही दवाई खाती थी वो। हमारे यहाँ से बाज़ार सौ मीटर दूर है, लेकिन उतने दूर बाज़ार में जाने में उसको आधा घंटा लग जाता था, दो जगह उठक बैठक करते जाती थी वो। और वो नामदान लेने से खाली उसका जो है Sant Rampal जी महाराज से नामदान लेने से ही उसका ये सारा रोग सही हो गया।
सर Sant Rampal जी महाराज आज के समय में जेल में हैं और सर आप Sant Rampal जी महाराज की बताई हुई भक्ति कर रहे हैं, तो सर आपको कैसा लगता है?
Sant Rampal जी महाराज जेल में हैं, लेकिन हमारे को या जो भी भक्त समाज है हमारा, उनको लाभ तो उतना ही हो रहा है। ये तो है नहीं कि अगर वो जेल में बंद है तो हमारे लाभ नहीं हो रहे हैं। और जो है नए नए उनके रोज़ भक्त जुड़ते जा रहे हैं उसमें। अगर वो भक्ति साधना सही नहीं बताते तो कैसे उनसे जुड़ते? इसका मतलब उनका भक्ति सही है, इसलिए उनसे नए नए रोज़ भगत जुड़ते जा रहे हैं।
सर हमने सुना है कि जो भी श्रद्धालु Sant Rampal जी महाराज जी से जुड़ते हैं और उनकी बताई हुई भक्ति करते हैं उनको लाभ अवश्य होते हैं, तो सर आपका क्या अनुभव है?
सर जी, ये बात सही है कि जो संत रामपाल जी महाराज से जुड़ते हैं तो उनको लाभ अवश्य होता है। अगर उनको लाभ ना हो तो आज संत रामपाल जी महाराज जेल में हैं, लेकिन उनके अनुयायियों की संख्या बढ़ते जा रही है, तो बिना लाभ के नहीं बढ़ रहा है वो। मेरे को कमर में दर्द था, कमर दर्द जो है सारे डॉक्टर यहाँ पे हमारे रुद्रपुर के और हल्द्वानी में बड़े बड़े अस्पताल हैं, वहाँ पे दिखा लिया। कमर दर्द सही नहीं हुआ, जो है झाड़ फूँक करवाने वाले जितने थे उनसे करवा लिया, लेकिन संत रामपाल जी महाराज की शरण में जाने से हमारा वो रोग सही हो गया। हमारी पत्नी को जो है घुटने का दर्द और सिर का दर्द रहता था बराबर, रोज़ ही दवाई खाती थी और वो दवाई खा के और दूसरी बीमारी हो जाती थी उसको, लेकिन उस नामदान लेने से ही उसका वो रोग सही हो गया। और उसके बाद हमारे पास जो है अपना कोई मकान नहीं था। संत रामपाल जी महाराज से जुड़ने के छः महीने के बाद जो है हमारा अपना पक्का मकान हो गया और आज दो मंजिले मकान में हम रहते हैं। और उसके बाद हमारे को एक मशीन भी लग गई, दोना प्लेट बनाने वाली, उससे जो है हमारा गुजर बसर जो है अच्छे से हो जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है अब। नहीं तो पहले यहाँ पर जो है छः सात हज़ार रुपये कमा के हमारा यहाँ पर गुजारा नहीं हो पाता था। और आज जो है दो दो बच्चे हमारे दिल्ली में पढ़ रहे हैं। छः सात हज़ार रुपये कमा के दिल्ली में आदमी कहाँ से पढ़ा पाएगा इस समय। आदमी अच्छे अच्छे जो है वहाँ पे कमाने के लिए नहीं जाते हैं कि भाई दिल्ली का खर्चा इतना महंगा है कि हम वहाँ पर जो है कमाएंगे तो वहाँ पर हमारा कुछ बचेगा ही नहीं। और आज हमारा जो है ये स्थिति है कि हम दो दो बच्चे जो है दिल्ली में पढ़ा रहे हैं संत रामपाल जी महाराज की कृपा से। और भी लाभ है हमारे को हुए। जब हमारा लिंटर पड़ रहा था तो ऊपर से जो है टीन के ऊपर मैं काम कर रहा था, टीन जो है हमारी टूट गई और टीन टूट के जो है मैं बीच में गिर गया। एक तरफ जो है ईंट रखी हुई थी और एक तरफ जो है चारपाई थी। अगर किसी तरफ भी अगर ईंट की तरफ गिरता तब भी चोट लगती और जो है चारपाई की तरफ गिरती तब गिरता तब भी चोट लगती, लेकिन उस बीच में गिरा और ऊपर से ईंट भी कई गिरी, लेकिन मेरे को कोई हानि नहीं हुई। संत रामपाल जी महाराज की कृपा से आज हम जो हैं बहुत अच्छे से राजी खुशी से हैं हम लोग।
सर, आप जन समुदाय को क्या संदेश देना चाहेंगे?
संदेश देने के लिए तो क्या है, हम संदेश नहीं दे सकते, एक प्रार्थना कर सकते हैं कि जो है ये आन उपासना में भक्त समाज लगा हुआ है, मानव समाज लगा हुआ है और उनको कोई लाभ नहीं हो रहा है। इतने एक्सीडेंट हो रहे हैं, इधर उधर आदमी के कई दुर्घटनाएं हो रही हैं, लेकिन आदमी तब भी नहीं सुधर रहा है। और संत रामपाल जी महाराज ऐसे हैं कि उनकी शरण में आने वाले को कभी कोई नुकसान नहीं हो रहा है। तो इसलिए ये मानुष जन्म जो है बार बार नहीं मिलेगा। संत रामपाल जी के शरण में आके और उनसे जो है सच्ची साधना लेके और भक्ति करो और अपना जो है इस मानव जीवन का कल्याण कराओ।
सर, अभी आपने बताया कि जो भक्त संत रामपाल जी महाराज जी से जुड़ जाते हैं उनको कभी हानि नहीं होती है।
ऐसी क्या शक्ति है संत रामपाल जी महाराज जी के पास कि संत रामपाल जी महाराज जी से जुड़ने के बाद किसी को भी कोई हानि नहीं होती?
संत रामपाल जी महाराज जो है वो शास्त्र अनुसार साधना बताते हैं और जो है हमारे जो साधु संत हैं वो शास्त्र अनुसार साधना नहीं बना बताते, वो जो है आन उपासना कराते हैं। तो आन उपासना करने से हमारे को क्या लाभ होगा? भक्ति जो है करनी है तो उसको शास्त्र अनुसार भक्ति करो, उससे फ़ायदा होगा। जैसे अब डॉक्टर जो है दवाई देता है, अगर वो सही दवाई नहीं देगा तो कैसे हमारा रोग सही होगा? वैसे ही ये भक्ति भी है और ये जो है संत रामपाल जी महाराज जो है भक्ति लाइन के सबसे बड़े डॉक्टर हैं। आके इनसे आप जो है अपना कल्याण करवा सकते हैं और इनसे जो है नाम दीक्षा लेके अपना इस मानव जीवन को सुलभ बना सकते हैं।
सर, संत रामपाल जी महाराज जी से यदि कोई नाम दीक्षा लेना चाहे तो कैसे ले सकते हैं?
संत रामपाल जी से नाम दीक्षा लेने के लिए टीवी पर कई चैनलों में satsang आ रहा है, उस पर जो है पट्टी चलते रहती है नीचे की साइड में, उस पर जो है नंबर आते रहते हैं। उन नंबरों पर जो है आप फ़ोन करके और नज़दीकी नाम दान सेंटर का जो है पता पूछ के और जो है वहाँ पर जाके आप नाम दीक्षा ले सकते हैं।
धन्यवाद सर।
सत साहेब।